महाराष्ट्र के विधानसभा चुनाव के लिए अब कुछ ही दिन रह चुके हैं, जिसको लेकर सभी उम्मीदवार अपनी अपनी जीत की पूरी कोशिश में लगे हुए हैं। मुंबई समेत महाराष्ट्र की कई हॉट सीट है जहां पर कांटे की टक्कर बताई जा रही है। ऐसी ही एक सीट है बांद्रा ईस्ट की, जहां से जीशान सिद्दीकी को एनसीपी ने मैदान में उतारा है। आपको बता दें कि इसी इलाके में कुछ दिनों पहले बाबा सिद्दीकी की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी, जिसके बाद इस सीट पर चुनाव काफी इंटरेस्टिंग बन चुके हैं। आज आपको इस वीडियो में बताएंगे कि क्या है बांद्रा ईस्ट विधानसभा सीट के चुनावी समीकरण और क्यों ये सीट बन रही है मुंबई की हॉट सीट। नमस्कार, आप देख रहे हैं LokmatHindi और मेरा नाम है सोनू कनौजिया। सबसे पहले जान लेते हैं कि कहां लोकेटेड है बांद्रा वेस्ट विधानसभा सीट। बांद्रा इलाका मुंबई के वेस्टर्न सबर्ब में आता है। आप जब वेस्टर्न रेलवे से सफर करते हैं तो खार रोड और माहिम रेलवे स्टेशन के बीच ये स्टेशन आता है और जब आप बांद्रा स्टेशन उतर के ईस्ट में जाते हैं तो वहीं से शुरू होती है बांद्रा ईस्ट विधानसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी की हद। बांद्रा ईस्ट को पहचानने का एक और सबसे आसान तरीका यह है कि जब आप यहां पर पहुंचेंगे तो आपको तीन-तीन फ्लोर की झोपड़पट्टियां दिख जाएगी। बांद्रा को वांद्रे भी कहा जाता है, जो इसका पुराना नाम है। ये इलाका लोकसभा के हिसाब से मुंबई नॉर्थ सेंट्रल सीट पर आता है। ये वही सीट है जहां पर शिवसेना प्रमुख बाला साहेब ठाकरे का घर है और उद्धव ठाकरे इसी इलाके में अपना वोट डालेंगे और इसी के चलते उद्धव ठाकरे के लिए इस इलाके में जीतना उनके साख की बात है। इस इलाके में मुस्लिम वोटर्स निर्णायक साबित हो सकते हैं। इस क्षेत्र में मालिन बस्तियां, सरकारी आवास कॉलोनी, कला नगर सहित कई सोसाइटीज शामिल हैं। अब बात करते हैं यहां की लड़ाई की। कौन-कौन उम्मीदवार यहां से मैदान में हैं। बांद्रा ईस्ट विधानसभा क्षेत्र से इस बार चुनाव कांटे की टक्कर का है, क्योंकि यहां पर बाबा सिद्दीकी के बेटे जीशान सिद्दीकी और वरुण सरदेसाई के बीच लड़ाई है। पिछले चुनाव में जीशान सिद्दीकी ने यहां पर कांग्रेस की सीट से चुनाव लड़ा था और वो जीत कर आए थे, लेकिन इस बार वो अजीत पवार की एनसीपी की टिकट से मैदान में हैं। उनके सामने शिवसेना यूबीटी ने वरुण सरदेसाई को मैदान में उतारा है। इन दोनों के अलावा इस सीट पर तेरह और उम्मीदवार हैं, जिसमें से महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना की तृप्ति सावंत भी मैदान में उतरी हुई है। यहां पर गौर करने वाली बात यह है कि यहां पर जीशान सिद्दीकी नाम का एक और निर्दलीय कैंडिडेट मैदान में है। क्या रहा है इस सीट का रिकॉर्ड, ये भी जान लेते हैं।
बांद्रा ईस्ट विधानसभा सीट महाराष्ट्र विधानसभा के 288 निर्वाचन क्षेत्रों में से एक है। बांद्रा ईस्ट विधानसभा सीट महाराष्ट्र की एक महत्वपूर्ण सीट है, जहां 2019 में इंडियन नेशनल कांग्रेस ने जीत दर्ज करवाई थी। बांद्रा रेलवे स्टेशन के पूर्वी हिस्से में स्थित बांद्रा पूर्व को 2009 में एक अलग निर्वाचन क्षेत्र के रूप में बनाया गया था। पहले इसे कांग्रेस का गढ़ खेरवाड़ी के नाम से जाना जाता था। 2019 में बांद्रा ईस्ट में कुल 30.28% वोट पड़े थे। 2019 में इंडियन नेशनल कांग्रेस से जीशान सिद्दीकी ने शिवसेना के विश्वनाथ महाडेश्वर को 5,790 वोटों के मार्जिन से हराया था। लेकिन पारंपरिक तौर पर अगर इस सीट को देखें तो ये सीट शिवसेना की रही है। 2009 से शिवसेना की जीत यहां पर होती रही है। 2009 में शिवसेना के प्रकाश सावंत ने 45,660 वोटों से जीत हासिल की थी। 2014 में भी उनकी जीत हुई थी, लेकिन 2015 में उनकी मृत्यु के बाद उनकी बेटी को मैदान में उतारा गया था और उन्होंने भी नारायण राणे को हरा दिया था। क्या है यहाँ के मुद्दे, ये भी जान लेते हैं। इस इलाके की अगर बात करें तो यहाँ सभी कम्युनिटी के लोग रहते हैं, लेकिन बड़े पैमाने पर इस इलाके में स्लम होने के चलते यहाँ पर रीडेवलपमेंट का मुद्दा एक अहम मुद्दा रहा है। यहाँ अभी भी कई लोग ट्रांजिट कैंप में कई सालों से रह रहे हैं। झुग्गियों के रीडेवलपमेंट पर यहाँ पर बड़े पैमाने पर राजनीति होती रही है। बाबा सिद्दीकी की हत्या के पीछे भी शुरुआती दौर में ये कहा जा रहा था कि रीडेवलपमेंट को लेकर जिस तरह से राइवलरी चल रही थी उसका नतीजा इसे बताया गया था। मुंबई पुलिस भी इस मामले में इस एंगल से जांच कर रही है। क्या बाबा सिद्दीकी की हत्या की वजह से बदलेंगे यहाँ के समीकरण? आपको बता दें कि इसी साल अक्टूबर के महीने में 12 तारीख को बाबा सिद्दीकी की हत्या कर दी गई थी। बाबा सिद्दीकी की हत्या की वजह से महाराष्ट्र की राजनीति में मातम पसर गया था। बांद्रा जैसे इलाके में बाबा सिद्दीकी एक बड़ा नाम थे। बाबा सिद्दीकी की हत्या उस वक्त हुई थी जब वो अपने बेटे जीशान सिद्दीकी के दफ्तर से निकल रहे थे। हमलावरों ने उनके ऊपर 6 राउंड फायर किए थे, जिसमें से 2 गोलियां उनको लगी थी। इस हत्या की जिम्मेदारी कथित तौर पर लॉरेंस बिश्नोई गैंग ने ली थी। इस मामले में पुलिस ने अब तक करीब 20 लोगों को गिरफ्तार किया है। कहा जा रहा है कि बाबा सिद्दीकी की हत्या के बाद जीशान सिद्दीकी को सेंटिमेंट्स का फायदा मिल सकता है और वो बड़े मार्जिन से इस चुनाव में जीत हासिल कर सकते हैं। बाबा सिद्दीकी ने अपनी राजनीति की शुरुआत कांग्रेस से की थी और कांग्रेस की सरकार में उन्हें मंत्री भी बनाया गया था, लेकिन पिछले साल उन्होंने कांग्रेस छोड़ दी थी और वो अजीत पवार की एनसीपी में शामिल हो गए थे। वहीं बात करें उनके बेटे जीशान सिद्दीकी की, तो वो भी कुछ दिन पहले ही आधिकारिक तौर पर अजीत पवार की एनसीपी में शामिल हुए थे और उसी दिन उन्हें एनसीपी ने अपना उम्मीदवार बना दिया था।
तो इस सीट पर भी लड़ाई काफी इंटरेस्टिंग नजर आ रही है। देखना यह जरूरी है कि क्या शिवसेना इस सीट को वापस हासिल कर पाती है या फिर सेंटिमेंट्स का फायदा जीशान सिद्दीकी को होगा। आपको क्या लगता है, आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं।